सुनील गावस्कर को हर कोई अच्छी तरह जानता है और भारत के एक बेहतरीन बल्लेबाज रह चुके हैं। अपने करियर में उन्होंने जो रिकॉर्ड बनाया था, उसे लंबे समय तक कोई नहीं तोड़ पाया था। सचिन तेंदुलकर ही पहले ऐसे बल्लेबाज थे जिन्होंने उनके रिकॉर्ड को तोड़ना शुरू किया। अगर बीसवीं सदी के महान बल्लेबाजों की बात की जाए तो सर डॉन ब्रैडमैन के बाद सुनील गावस्कर का नाम नंबर दो पर आएगा। सुनील गावस्कर ने टेस्ट क्रिकेट में चौंतीस शतक लगाए थे, जो लंबे समय तक बरकरार रहा। फिर साल 2005 में सचिन तेंदुलकर ने पैंतीसवां शतक लगाकर ये रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो आज हम आपको सुनील गावस्कर के बारे में विस्तार से बताएँगे। सुनील गावस्कर का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को भारत के मुंबई में हुआ था। उनके पिता का नाम मनोहर गावस्कर था और उनकी मां का नाम मीनल था। सुनील गावस्कर की हाइट पाँच फुट पाँच इंच थी और वो दाहिने हाथ से बल्लेबाजी किया करते थे। सुनील गावस्कर ने अपने स्कूल की पढ़ाई सेंट जावियर हाई स्कूल से की। अपने स्कूल के ज़माने से वो अच्छा क्रिकेट खेला करते थे। एक मर्तबा एक स्कूल टूर्नामेंट में लंदन स्कूल के खिलाफ नाबाद 246 और 222 रन बनाए थे। साल 1966 में उन्हें India's best school cricketer of the year award से सम्मानित किया गया। साल 1968 में उन्हें फ़र्स्ट क्लास क्रिकेट खेलने का मौका मिल गया और बॉम्बे की तरफ़ से रणजी मैच खेलने लगे। हालाँकि शुरुआती रणजी मैच में उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा, मगर बाद में उनके प्रदर्शन में सुधार होता गया। वो लगातार रणजी मैच में शतक लगाते गए। रणजी मैच में उनके ज़बरदस्त प्रदर्शन को देखते हुए उन्हें भारतीय टीम में शामिल कर लिया गया। उन्होंने अपना पहला टेस्ट मैच 6 मई 1971 को वेस्टइंडीज के खिलाफ खेला। अपने पहले ही मैच के दोनों ही इनिंग्स में वो अर्धशतक लगाए। अपने करियर में उन्होंने अच्छे अच्छे गेंदबाजों के खिलाफ रन बनाए। अपने करियर में उन्होंने 125 टेस्ट मैच खेलते हुए इक्यावन दशमलव एक दो की बैटिंग औसत से 10,122 रन बनाए हैं और दुनिया के पहले बल्लेबाज थे जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 10,000 रन का आंकड़ा पूरा किया था। इस दरमियान उन्होंने चौंतीस शतक और 45 अर्धशतक लगाए। सिर्फ़ इतना ही नहीं, वो चार बार दोहरा शतक लगाने में भी कामयाब हुए। इस दरमियान उनका सर्वाधिक स्कोर नाबाद 236 रन का रहा, जो उन्होंने वेस्टइंडीज के खिलाफ अंजाम दिया था। वो खासकर तेज गेंदबाजों के खिलाफ अच्छा प्रदर्शन किया करते थे। उसी तरह उन्होंने अपने एक दिवसीय करियर की शुरुआत 13 जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर को इंग्लैंड के खिलाफ की। अपने एक दिवसीय करियर में उन्होंने 108 एक दिवसीय मैच खेलते हुए पैंतीस दशमलव एक चार की औसत से तीन हजार बयानबे रन बनाए हैं। इस दरमियान उनका सर्वाधिक स्कोर 103 रन का है, जो उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ अंजाम दिया था। सुनील गावस्कर दुनिया के पहले ऐसे बल्लेबाज थे जिन्होंने तीन मर्तबा किसी भी टेस्ट मैच के दोनों इनिंग्स में शतक लगाया था। उनके बेहतरीन प्रदर्शन की वजह से उन्हें बहुत से अवार्ड से नवाजा गया है। साल 1980 में उन्हें Wisden cricketer of the year award से सम्मानित किया गया। साल 2009 में उन्हें ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया।
साल 2010 में उन्हें C K Naidu life time achievement award से सम्मानित किया गया। भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री और पद्म भूषण अवार्ड से भी सम्मानित किया है। उन्नीस सौ छियानवे में उनके नाम पर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी की शुरुआत की गई, जो प्रतिवर्ष ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच होने वाले टेस्ट सीरीज जीतने वाली टीम को दिया जाता है। क्रिकेट के साथ साथ सुनील गावस्कर को फ़िल्म में एक्टिंग करने का बहुत शौक था, इसीलिए उन्होंने एक मराठी फ़िल्म में अभिनय किया, लेकिन ये फ़िल्म फ्लॉप हो गई। फिर सुनील गावस्कर ने हिंदी फ़िल्म में अभिनय करने का सोचा और साल उन्नीस सौ अट्ठानबे में और नसीरुद्दीन शाह के साथ फ़िल्म मालामाल में नज़र आए, लेकिन ये फ़िल्म में भी सुनील गावस्कर के अभिनय की कोई प्रशंसा नहीं हुई, बल्कि लोगों ने गावस्कर के अभिनय का मज़ाक उड़ाया। सुनील गावस्कर ने कानपुर के एक इंडस्ट्रियलिस्ट की बेटी मार्शनिल गावस्कर से शादी कर ली। उनका एक बेटा है जिसका नाम रोहन गावस्कर है। रोहन गावस्कर को भी भारत की तरफ़ से खेलने का मौका मिला है, मगर उनका प्रदर्शन कोई खास नहीं रहा। सुनील गावस्कर की दो बहनें हैं, एक का नाम कविता है जो भारत के एक मशहूर क्रिकेटर गुंडापा विश्वनाथ की पत्नी है, और दूसरी बहन का नाम नूतन है जो women's cricket association of India की जनरल सेक्रेटरी हैं। सुनील गावस्कर सत्य साई बाबा के एक बहुत बड़े भक्त हैं। सुनील गावस्कर की ज़िंदगी पर आधारित एक फ़िल्म बनाई गई है। इस फ़िल्म का नाम तिरासी है। इस फ़िल्म के डायरेक्टर अनुराग कश्यप हैं। ये फ़िल्म पूरी तरह बनकर तैयार हो चुकी है और कभी भी रिलीज़ की जा सकती है। तो ये थी भारत के मशहूर बल्लेबाज सुनील गावस्कर की छोटी सी लाइफ हिस्ट्री।